2011 में आई रॉकस्टार मूवी तो आप सबको याद होगी, जिसने रणबीर कपूर का अपार टैलेंट दुनिया के सामने लाके रख दिया था। लेकिन क्या आपको ये पता है कि रॉकस्टार उस टाइम की एक ऐसी मूवी थी जिसे बहुत ही कम ऑडियंस उस टाइम पे समझ पाई थी?
नहीं, तू समझा नहीं।
लेकिन जैसे जैसे लोगों ने वो मूवी देखी और उस मूवी को समझा, तब से लेके आज तक वो मूवी एक कल्ट मूवी मानी जाती है और उसके Songs तो आज भी आप ऑन रिपीट सुन सकते हो। और इस एपिक मूवी के डायरेक्टर इम्तियाज अली सर हैं, जिन्होंने जब we met, love आजकल, तमाशा और हाईवे जैसी मूवीज डायरेक्ट करी हैं। और अब वो इतने टाइम बाद नेटफ्लिक्स पर एक मूवी लेकर आए हैं, अमर सिंह चमकीला, स्टारिंग दिलजीत दोसांझ एंड परिणीति चोपड़ा। तो मूवी की ड्यूरेशन है अराउंड ढाई घंटे के आसपास और ये हिंदी के अलावा तमिल और तेलुगु जैसी लैंग्वेजेस में भी अवेलेबल है। और इस मूवी की स्टोरी बेस्ड है एक real life Punjabi folk singer की लाइफ पे, जिनको सिर्फ 27 की एज में मर्डर कर दिया गया था अलॉन्ग विद his wife. और रीजन था उनके गानों के लिरिक्स जो थोड़े सजेस्टिव हुआ करते थे और उस टाइम के हिसाब से कुछ ऐसे टैबू टॉपिक्स पे बात करते थे जिन पे सोसाइटी ओपनली बात नहीं करती थी। इवन ये उस टाइम के एक ऐसे आर्टिस्ट थे जिनके रिकॉर्ड्स तक ब्लैक हुआ करते थे और 366 शोज उन्होंने एक साल के अंदर किए थे। तो मूवी हमें अमर सिंह चमकीला की पूरी जर्नी दिखाती है कि कहां से वो आए थे, कैसे वो एज अ सिंगर राइज किए और अपने गानों की वजह से क्या-क्या स्ट्रगल और थ्रेट्स फेस किए। और सिंस इस मूवी को इम्तियाज सर ने डायरेक्ट किया है तो इसका डायरेक्शन तो टॉप नॉच है। और जब भी आपको ऐसा लगता है ना कि अब इन्होंने अपना एकदम बेस्ट दे दिया है, तब ये अपना नेक्स्ट प्रोजेक्ट आपके सामने रख देते हैं और आपको एज एन ऑडियंस अश्योर करा देते हैं कि अभी इनका टैलेंट पूरी तरह से एक्सप्लोर नहीं हुआ है। जो मूवी का स्क्रीन प्ले है और जो एनिमेशन का यूज किया है ना, मतलब इसे कहते हैं टेक्नोलॉजी का बिल्कुल सही इस्तेमाल करना। ऐसे नहीं जैसे और बॉलीवुड मूवीज में टेक्नोलॉजी का पूर्ण इस्तेमाल किया जाता है।
मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल किया गया माँ।
और जैसे रॉकस्टार में रणबीर कपूर का परफॉर्मेंस था और उस जैसी भी कोई मूवी आज तक नहीं बनी, वैसा ही कुछ आपको एक्सपीरियंस करने को मिलता है दिलजीत दोसांझ के थ्रू। क्या वर्सेटैलिटी है उनकी, मतलब चाहे एक्टिंग ले लो, चाहे डायलॉग डिलीवरी ले लो, हर तरह से जान फूंक दी है कैरेक्टर के अंदर।
फुकरी नहीं है ये।
और मुझे नहीं लगता कि चमकीला का कैरेक्टर उनसे बेटर कोई और कर सकता था। उड़ता पंजाब, गुड न्यूज, क्रू और अब ये, मतलब बॉलीवुड के कुछ एक्टर्स को तो मेरी ये एडवाइस है ना कि भाई तैयारी कर लो, वरना ये बंदा ना खा जाएगा तुम्हारा करियर।
प्रणाम मैडम जी।
तो दिल जीतने तो दिल जीता ही जीता है, लेकिन परिणीति चोपड़ा, मतलब उनके करियर का ना ये अब तक का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस होने वाला है। क्या ही सही परफॉर्मेंस दिया है उन्होंने। और इनके साथ एक स्पेशल मेंशन अंजुम बत्रा का, जिन्होंने इसमें टिक्की पाजी का कैरेक्टर प्ले किया है और एक ऐसा इंजॉयबल और रिलेटेबल कैरेक्टर दिया है ना कि वो कहीं ना कहीं आपके फ्रेंड सर्कल में आपको दिख ही जाएगा। और जैसे इम्तियाज सर अपनी हर मूवी में म्यूजिक पे बहुत फोकस रखते हैं, सेम इसमें भी बहुत फोकस करा है। मतलब म्यूजिकल बायोग्राफी तो ये है, लेकिन उसके साथ साथ जो म्यूजिक का लेवल है वो एकदम ही अलग लेवल का है। भले ही पंजाबी हिंदी मिक्स Songs हैं, लेकिन आप हर एक सॉन्ग को एंजॉय करते हो और ये इंश्योर कराते हैं ए आर रहमान सर। और उनके साथ गेस करो कि किसका कमबैक हुआ है, और अगर सही गेस कर लो तो comment सेक्शन में बताना। तो सबकी परफॉर्मेंस ही ऐसी थी कि लग ही नहीं रहा था कि एक्टिंग कर रहे हैं, ऐसा लग रहा था कि हर एक कैरेक्टर को इन्होंने जिंदा कर दिया है। और मैं तो चमकीला के बारे में जानती भी नहीं थी, लेकिन मुझे एक सेकंड के लिए भी ना डिस्कनेक्ट फील नहीं हुआ कि मैं ये मूवी क्यों देख रही हूँ, मैं तो इस बंदे के बारे में जानती ही नहीं। लेकिन मूवी यहीं पे अपना काम करती है और एक ऐसा कनेक्ट बनाती है ना कि आप स्टार्ट टू एंड तक बिल्कुल पिक्चर के अंदर एंगेज रहते हो। और मूवी के जो डायलॉग्स भी है ना वो भी इतने अच्छे तरीके से लिखे गए हैं, मतलब इंटेलिजेंट डायलॉग राइटिंग इसे कहते हैं। ये नहीं कि लेम जोक्स वाले डायलॉग्स पकड़ा दिए ऑडियंस को, बड़े मियाँ छोटे मियाँ की तरह।
मेरा ईगो मेरे टैलेंट से बड़ा है।
ये टट्टी किसने की है?
और पूरी मूवी की सेटिंग ही पंजाब की है, तो पिक्चर आपको पूरी पंजाबी वाइब देती है। इवन उस टाइम के पंजाब की क्या कंडीशंस थी तो वो बहुत अच्छे से बिल्ड हो रखा है मूवी के अंदर। और इवन जो पंजाबी Songs आते हैं उनका भी ट्रांसलेशन स्क्रीन पे आ जाता है, इवन सबटाइटल्स भी आ जाते हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती समझने में। और एक और चीज जो मुझे मूवी में बहुत अच्छी लगी वो था कि उन्होंने ओरिजिनल फुटेजेस और ओरिजिनल फोटोज यूज करी हैं और उसको इतने अच्छे से ब्लेंड किया है ना मूवी के अंदर कि वो आपको एज एन ऑडियंस बहुत अच्छे से इमोशनली कनेक्ट करता है कैरेक्टर्स से। हाँ, एक चीज मुझे ऐसी लगी कि मूवी एंड होने से पहले ना थोड़ी सी स्लो होती है, लेकिन वो शायद इसलिए कि एंड तक आते आते वो आपको एक ऐसा हार्ड हिटिंग क्लाइमैक्स दे सके जो आपको एकदम अंदर तक फील हो। तो प्रैक्टिकली मुझे इस मूवी के बारे में कुछ ऐसा नहीं लगा जो लाइकेबल ना हो। हाँ, बस आप एडल्ट और मैच्योर होने चाहिए हो इस मूवी को देखने और इसके कैरेक्टर्स को समझने के लिए, क्योंकि मूवी में थोड़ी बहुत गालियां और डबल मीनिंग डायलॉग्स हैं। और मेरे ओपिनियन में ना ये मूवी एक थिएट्रिकल रिलीज होनी चाहिए थी rather than an OTT release, क्योंकि वैसे भी ओटीटी पे थोड़े टाइम बाद आई जाती। लेकिन पता नहीं आजकल क्या चल रहा है, जो पिक्चर थिएटर में रिलीज होनी चाहिए वो ओटीटी पे रिलीज होती है और जो ओटीटी पे रिलीज होनी चाहिए वो थिएटर्स में रिलीज होती है। तो शायद एज एन ऑडियंस हम ही कुछ गलत कर रहे होंगे।
बात तो सही है।
तो गलती सुधारो और अगर इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो। और देखो, जो लोग ये कह रहे हैं ना कि इतने कंट्रोवर्शियल फिगर पे मूवी बनाने की क्या जरूरत थी, जो ऐसे गाने गाता था जो वुमेन को ऑब्जेक्टिफाई करता था, तो देखो सोसाइटी के जितने भी एस्पेक्ट्स होते हैं ना, चाहे कुछ अच्छा हो चाहे कुछ बुरा हो, वो सब हमारे आसपास ही होता है। बस फर्क इतना होता है कि कुछ लोग ओपन में चीज बोल देते हैं और उसी चीज को दुनिया एक तरफ तो प्रेज करती है और दूसरी तरफ क्रिटिसाइज करती है। और ऐसे कितने ही रियल लाइफ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे सिद्धू मूसेवाला या टुपाक, जिन्होंने एज अ ट्रू आर्टिस्ट अपने Songs के थ्रू लाइफ का, सोसाइटी का सच ओपनली बोला और उसकी कीमत अपनी जान से चुकाई। तो ओवरऑल चाहे आपको पंजाबी आती है या नहीं आती, चाहे आपने अमर सिंह चमकीला का कभी नाम या गाने सुने हैं या नहीं सुने, लेकिन इस मूवी को आपको डेफिनेटली स्किप नहीं करना चाहिए अगर आप एक ट्रू सिनेमैटिक एक्सपीरियंस चाहते हो तो। और एक स्पेशल टिप, अगर इस मूवी का मैक्सिमम एक्सपीरियंस चाहते हो ना तो इसे टीवी पर ही देखना और हो सके तो स्पीकर लगा के देखना। और अगर ऐसे ही और कंटेंट देखना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर सकते हो। और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो सब्सक्राइब।
ओके।
हम जल्दी मिल सके नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।